हे व्हाट्सअप गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों YT studio पर एक अपडेट आ गया है, जिस अपडेट के बारे में जानना आप लोगों के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। आप लोग एक न्यू यूट्यूबर हो तो जरूर से आज की वीडियो को आप लोगों को पूरा देखना होगा, क्योंकि आज की वीडियो आप लोगों के लिए सोने में सुहागा होने वाला है। क्योंकि इस अपडेट के बारे में आप लोगों को तो जानने को मिलेगा, साथ में आप लोगों को नॉलेज भी मिलेगा। या आप लोग अगर ओल्ड यूट्यूबर हो तो जरूर से आज की वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस अपडेट के बारे में तो आप लोग को जानने को मिलेगा, साथ में इस अपडेट से कौन सी फायदा मिलेगा, कौन सी नुकसान होगा, सारे चीज जो है क्लियर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक जुड़े रहिए। वीडियो को अच्छा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि आप लोग वीडियो को देखते हो सब्सक्राइब नहीं करते हो। क्यों दोस्तों, क्यों मेरे फ्रेंड्स, आप लोग तो मेरे भाई हो, मैं आपके भाई हूँ, तो आप लोग क्यों नहीं सपोर्ट करते हो? आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे कौन सपोर्ट करेगा? तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल नोटिफिकेशन घंटी है उसे प्रेस करके ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे मुझे भी सपोर्ट मिल सके। तो चलिए इस अपडेट के बारे में हम लोग जान लेते हैं। इसके लिए हम लोग को जाना पड़ेगा फोन के स्क्रीन पर। तो चलिए फोन के स्क्रीन पर जाते हैं। दोस्तों आप लोग जैसे देख सकते हो मैं फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। अब मैं YT studio को जो है ओपन कर लूँगा। तो चलिए मैं YT studio को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं कोई भी एक वीडियो के ऊपर क्लिक कर देती हूँ। उसके बाद पेंसिल आइकॉन पर क्लिक कर देती हूँ। जिस तरह से हम लोग वीडियो में टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन लगाते हैं उस जगह पर आप लोगों को आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलता था, no it is not made for kids. तो सिंपली यहाँ पर मैं जब क्लिक कर दूंगा, देखिए दोस्तों ऊपर की तरफ आप लोग को अब कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है new update की वजह से। तो सिंपली दोस्तों इसको आप लोग पढ़ सकते हो और मैं आप लोग को पढ़ के भी बताऊंगा क्या लिखा हुआ है। देखिए नीचे की तरफ लिखा हुआ है what is content made for kids, यानी कि Made for Kids कंटेंट क्या है, इसके बारे में आप लोग पूरा डिटेल्स में जानना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर जब क्लिक करेंगे आप लोगों को और एक पेज में रीडायरेक्ट कर देगा कोई भी ब्राउजर पर, तो वहां पर से आप लोग पता कर सकते हो Made for Kids कंटेंट क्या है, आप लोग को नहीं पता है तो। देखिए ऊपर की तरफ येस के पास में एक सिंबल दिया हुआ है, यहाँ पर आप लोग क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली अगर आप लोग येस पर सिलेक्ट करते हो तो आप लोग को कौन सी जो है फीचर्स देखने को मिलेगा, कौन सी फैसिलिटी आप लोग को नहीं मिलेगा, यहाँ पर बताया गया है। तो सिंपली दोस्तों ये भी आप लोग को पढ़ के मैं बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों मैं एज रेस्ट्रिक्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है एज रेस्ट्रिक्शन को लेकर, तो ये भी मैं आप लोगों को पढ़ के बताऊंगा, जिसे आप लोगों को काफी ज्यादा नॉलेज मिलेगा। एंड इसके बारे में 99% लोगों को जानकारी नहीं होता है जो new creator है उन लोगों को। तो चलिए हम लोग इसके बारे में पूरा जान लेते हैं। दोस्तों देखिए मैं पहले इस इंग्लिश को पढ़ूंगा, उसके बाद मैं आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन करके बताऊंगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है regardless of your location you are legally required to comply with the children's online privacy protection act and और other laws you are required to tell us that your videos are made for kids if you make children's content. अब दोस्तों मैं आप लोगों को इसको पूरा एक्सप्लेन करके बताती हूँ इजी तरीकों से। सिंपली दोस्तों youtube यहाँ पर बता रहा है आपके लोकेशन कहीं के भी हो, यानी कि आप कहीं के भी रहने वाले हो, youtube को इससे फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप लोग चिल्ड्रेन कंटेंट बनाते हो, यानी कि आप लोग अगर बच्चों के लिए Made for Kids कंटेंट बनाते हो, तो आप लोग को ज़रूरी है youtube पे जो चिल्ड्रंस प्राइवेसी प्रोटेक्शन एक्ट है उसको मान के चलना पड़ेगा एंड अदर्स जो भी कोई आइन कानून है उसको भी आप लोगों को मान के चलना पड़ेगा। एंड आप लोग अगर चिल्ड्रन कंटेंट बनाते हो तो youtube को बताना पड़ेगा आपके कंटेंट चिल्ड्रन कंटेंट है, यानी कि Made for Kids कंटेंट है या नहीं है। येस और नो को सिलेक्ट करके सिंपली आपके वीडियो अगर चिल्ड्रन कंटेंट के अंदर पड़ता है तो आप लोग को येस को सिलेक्ट करना होगा, और आपके वीडियो चिल्ड्रन कंटेंट के अंदर नहीं पड़ता है तो आप लोग को नो सिलेक्ट करना होगा। यही चीज youtube बता रहा है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट चीज देखिए यहाँ पर youtube क्या बता रहा है, features like personalised ads and notification don't be available on videos that are made for kids. तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर youtube यही बता रहा है कुछ ऐसे एड्स है जो आपके वीडियो के ऊपर रन नहीं होगा, आपके वीडियो अगर Made for Kids है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों मान लीजिए कोई भी डेटिंग ऐप है या कोई भी ऐसे कंपनी है जो वो लोग खुद चूज करते हैं, हम लोग ये जो हमारे जो एड्स है हम लोग इस कैटेगरी के चैनल के अंदर चलाएंगे, तो इस तरह के जो एड्स है आपके वीडियो के ऊपर रन नहीं होगा Made for Kids वीडियो के अंदर। देखिए डेटिंग एप्लीकेशन अगर Made for Kids वीडियो के अंदर कोई भी डालते हैं वो तो बिल्कुल ही जो youtube के जो प्राइवेसी प्रोटेक्शन है उसके खिलाफ है। तो सिंपली youtube यहाँ पर यही बता रहा है उस तरह के जो एड्स है जो व्यक्तिगत है, यानी कि जो पर्सनल एड्स है उस तरह के एड्स जो है यहाँ पर नहीं चलेगा। Videos that are set as made for kids are more likely to be recommended alongside other children videos. यानी कि दोस्तों youtube यहाँ पर जो बता रहा है आपके वीडियो अगर Made for Kids है तो youtube यहाँ पर यही चीज बता रहा है जो पर्सन जो बच्चा आपका वीडियो देख रहा है वो तो आपके वीडियो देखेगा, उसके साथ साथ ही youtube इस तरह के जो बच्चे हैं, इस तरह के जो बच्चे को वीडियो देखना पसंद करता है, इस तरह के जो एज है उस चिल्ड्रेन को आपके वीडियो जो है ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड करेगा। तो सिंपली दोस्तों इसका मतलब यही है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो चीज़ है मैं आप लोगों को बताती हूँ, देखिए यहाँ पर एज रिस्ट्रिक्ट जगह पर देखिए यहाँ पर बताया गया है age restrict videos are not shown in creation areas of YouTube. YouTube यानी कि हम लोग जब एज रिस्ट्रिक्ट जगह पर आते हैं वहाँ पर हम लोग सिलेक्ट करते हैं हमारे वीडियो 18 साल के ऊपर और नीचे सबको दिखाइए, या कोई भी ऐसे भी पर्सन है जो एज रेस्ट्रिक्ट वीडियो बनाते हैं और सिलेक्ट करते हैं हमारे जो वीडियो है 18 साल के नीचे के बच्चे के मत दिखाइए, ऊपर के बच्चे को दिखाइए। तो सिंपली तब क्या होता है सिंपली वो चीज़ अगर आप लोग सिलेक्ट करते हो तो youtube बता रहा है कुछ ऐसे प्रॉपरली कुछ ऐसे लोकेशन है जहां पर आपके वीडियो जो है शो नहीं किया जाएगा। This videos may have limited और नो एड्स मोनिटाइजेशन, यानी कि दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो है लिमिटेड एड्स दिया जाएगा, यानी कि सब एड्स इस वीडियो के अंदर रन नहीं किया जाएगा। कुछ ऐसे कंपनी है जो नहीं चाहते हैं जो इस तरह के जो है वीडियो बनाते हैं उनके अंदर मेरा जो है एड्स रन करे, तो उस तरह के जो है एड्स रन नहीं किया जाएगा, लिमिटेड एड रन, रन किया जाएगा। यानी कि जो कंपनी चाहते हैं हाँ इस तरह के वीडियो के अंदर भी मेरा जो है एड्स रन करे, उस तरह के जो है एड्स आपके वीडियो के अंदर रन किया जाएगा। यानी कि मेरा मतलब है लिमिटेड एड्स आपके वीडियो के अंदर रन किया जाएगा, हर एक एड्स रन नहीं किया जाएगा आपके वीडियो के अंदर। तो दोस्तों यही चीज़ है। तो सिंपली दोस्तों यही था अपडेट, जो अपडेट आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। आई होप मैं आप लोगों को समझा दिया। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।